नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का TheWorldNews के एक और नए एपिसोड में। तो दोस्तों, भारत के लिए बहुत ही ज्यादा बड़ी खबर निकलकर सामने आई है और जितनी ज्यादा बड़ी खुशखबरी ये भारत के लिए है, उतनी ही ज्यादा बुरी खबर ये चाइना और अमेरिका के लिए है, क्योंकि इस खबर के आने के बाद चाइना की जो currency है युआन और अमेरिका की जो currency है अमेरिकन डॉलर, दोनों को तीन दर्जन से ज्यादा देशों ने करारा झटका दिया है और भारत को बड़ी खुशखबरी दी है। लेकिन क्या है ये पूरा मामला, चलिए डिटेल से समझते हैं। तो दोस्तों, ये बात तो आप सभी लोग जानते हैं कि इस साल जून के महीने में भारत और रशिया के बीच में एक बड़ा समझौता हुआ था। इस समझौते के तहत दोनों देशों ने यह तय किया था कि अब तक दोनों देशों का जो भी व्यापार होता है और उस व्यापार का जो भी पेमेंट किया जाता है वो सब कुछ होता है अमेरिकन डॉलर या फिर यूरोपियन currency यूरो में। लेकिन जून 2022 से अब दोनों देश जो भी व्यापार करेंगे वो लोकल currency में किया जाएगा, यानी कि भारतीय रुपया और रशिया के रूबल में, यानी कि अमेरिकन डॉलर और यूरोपियन यूरो का इस्तेमाल बंद कर दिया जाएगा। और आपको बता दूं कि यह समझौता ना सिर्फ अमेरिका के लिए झटका था बल्कि चाइना के लिए भी करारा झटका माना जा रहा है। क्यों? वो इसलिए क्योंकि इस साल की शुरुआत में जब युद्ध शुरू हुआ था तब वेस्टर्न देशों ने अमेरिकन डॉलर और यूरोपियन यूरो का इस्तेमाल करते हुए रशिया के खिलाफ कठोर प्रतिबंध लगाए और रशिया को भारी नुकसान भी पहुंचाया था। और तभी से चाइना रशिया को इस बात के लिए मनाने की कोशिश कर रहा था कि अब आप अपना जो भी व्यापार है वो डॉलर और यूरो में नहीं करोगे, तो आप ऐसा करना कि हमारी जो currency है यानी कि चाइनीज युआन, उसका इस्तेमाल करना और उससे अपना ट्रेड करना। और ये चाइना के लिए बड़ी जीत होती, क्योंकि सबसे पहला काम ये होता कि चाइनीज currency की डिमांड बढ़ती, जिससे कि इसकी वैल्यू बढ़ती और चाइनीज युआन और ज्यादा पावरफुल और स्ट्रांग होता। दूसरा ये कि रशिया भारत जैसे देशों से भी व्यापार करता है और वहां पर जब चाइनीज युआन का इस्तेमाल होगा तो इसका फायदा चाइना उठा सकता है, क्योंकि भारत और रशिया के बीच में जो भी ट्रांजेक्शन होगा चाइना उसे ट्रैक करने की क्षमता रखेगा। चाइना पता लगा सकेगा कि दोनों के बीच में क्या इंटरनल डिस्कशंस हो रहे हैं और ये भारत के लिए कितना घातक साबित हो सकता था। इसीलिए भारत जल्द से जल्द लोकल currency का पैक्ट करना चाहता था, जो इस साल के जून महीने में हो गया था। लेकिन बात सिर्फ यहीं तक सीमित नहीं थी। अब से कुछ दिन पहले श्रीलंका भी आगे आया और उसने कहा कि वो भी भारत के साथ अब रुपी में ट्रेड करना शुरू करेगा। यानी कि अब तक श्रीलंका और भारत का व्यापार अमेरिकन डॉलर में होता था, लेकिन अब वहां पर भी भारतीय रुपया डॉलर को रिप्लेस कर चुका है। लेकिन ये तो कुछ भी नहीं है। अब जो मैं आपको खबर बताने जा रहा हूँ वो तो हद से ज्यादा बड़ी है। दरअसल आप अपनी स्क्रीन पर देखिए, खबर निकलकर सामने ये आ रही है कि कम से कम दुनिया के तीस से पैंतीस ऐसे देश हैं जो भारतीय रुपए को इस्तेमाल करने के लिए अपना इंटरेस्ट दिखा रहे हैं और इसमें से बहुत से देश तो ऐसे हैं जो भारत से ऑलरेडी टच में भी हैं और बातचीत कर रहे हैं कि कैसे भारत और उन देशों के बीच में जो व्यापार हो रहा है अमेरिकन डॉलर में होता है, तो किस तरीके से हम अमेरिकन डॉलर को वहां से हटाएं और भारतीय रुपए का ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करें। वहीं कुछ रिपोर्ट्स में यह भी बताया जा रहा है कि बहुत सारे देश आने वाले कुछ ही समय में भारत से समझौता भी करना शुरू कर देंगे। और आपको बता दूं कि जैसे जैसे भारत लोकल currency के समझौते करता चला जाएगा, ठीक वैसे वैसे ही भारतीय currency की पावर सुपर पावर में तब्दील हो जाएगी। क्योंकि आप ये मानकर चलिए कि तीस से पैंतीस में से अगर पंद्रह से बीस ने भी समझौता कर लिया तो आप सोच भी नहीं सकते भारतीय रुपए के साथ क्या होगा।
मैं बताता हूँ। सबसे पहला काम तो ये होगा कि जैसे ही भारत समझौते करेगा, व्यापार के अंदर भारतीय रुपए का इस्तेमाल बढ़ेगा, जिससे कि दुनिया भर में भारतीय रुपए की डिमांड बढ़ेगी और दुनिया में जिस चीज की डिमांड होती है उसी की वैल्यू भी होती है और जिसकी वैल्यू होती है दुनिया में उसी की इज्जत होती है। भारतीय रुपए को अभी ज्यादातर देश एक्सेप्ट करने से हिचकिचाते हैं। क्यों? क्योंकि भारतीय रुपए का इस्तेमाल ज्यादा नहीं होता इंटरनेशनल ट्रेड में, इसीलिए आज तक भारतीय रुपए को एक ट्रू इंटरनेशनल currency नहीं माना जाता। लेकिन एक बार हम एक दर्जन से ज्यादा देशों के साथ इसी तरीके का लोकल currency पैक्ट साइन कर ले तो भारतीय रुपया एक ट्रू इंटरनेशनल currency बन जाएगा और फिर आप देखिएगा भारतीय रुपए की वैल्यू दिन दोगुनी और रात चौगुनी रफ्तार से बढ़ेगी, क्योंकि एक बार हमने रुपए को एस्टेब्लिश कर लिया तो फिर दुनिया के बाकी देश भी एक दूसरे का देखा देखी इसका इस्तेमाल बढ़ा देंगे। हालांकि आपको बता दूं कि आने वाले समय में भारत जब भी किसी देश के साथ लोकल currency का पैक्ट साइन करेगा तो मैं आपको इस बारे में वीडियो बनाकर बता दूंगा, इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए आपको बताता हूं कुछ Interesting facts. तो दोस्तों, क्या आपको पता है कि भारत के जो नोट्स होते हैं उन्हें कॉटन से बनाया जाता है, जिससे कि वो इजीली फटे नहीं और लंबे समय तक इस्तेमाल हो। और तो और भारत में 1954 से 1978 तक दस हजार रुपए के नोट्स भी पाए जाते थे और उन्हें डीमोनिटाइजेशन के जरिए इंडियन गवर्नमेंट ने बंद कर दिया था। पूरी दुनिया में आठ देश आपको ऐसे मिल जाएंगे जिनकी currency का नाम रुपया है, जिसका ओरिजिन भारत से ही आता है और भारतीय रुपया पूरे विश्व की one of the oldest currency मानी जाती है। हालांकि इस वीडियो के बारे में आपकी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।